दोस्तों, इंडिया में 95% से ज्यादा मोबाइल फोन्स, गूगल का Android प्लाटफॉर्म यूज़ करते हैं। CCI, याने की Competition Commission of India, जो इंडिया में Healthy Competition को बढ़ावा देती है, उसने गूगल पर about 1300 करोड का फाइन लगाया है। देखे, जो भी मोबाइल ब्रैंड, जैसे कि Samsung हो या फिर MI, जो अपने phones में Android का यूज़ करते हैं, उन्हें Google के साथ एक Agreement Sign करना पड़ता है। और इस Agreement के According, Google के कुछ Apps इन फोनों में Pre-Installed आती हैं। साथ ही Google का Search Engine भी Android phone में Default होता है, और इन सभी Pre-Installed Apps को Delete भी नहीं किया जा सकता। तो CCI के According, Google इन ब्रैंड को अपने Devices पर Selected Google Apps को Choose करने और उन्हें Pre-Install करने के लिए Force नहीं कर सकता, क्योंकि ये Healthy Competition को खतम करते हैं। For example, YouTube या फिर Gmail आप सभी के Android phones में Pre-Installed आये होंगे और उन्हें Unstall भी नहीं किया आ जा सकता। तो दोस्तों हमें जरूर बताएं कि क्या Google की ये Domination खतम होनी चाहिए या नहीं।